बड़ी जिम्मेदारी मिलते ही shubman gill हो गए हैं फेल। स्वागत है फ्रेंड्स आपका मेरे चैनल पर। आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं जो भारतीय टीम के वाइस कप्तान जिन्हें बनाया गया था shubman gill, इस समय जिम्मेदारी को नहीं निभा पा रहे हैं, क्योंकि टी ट्वेंटी फॉर्मेट में भी उन्हें वाइस कैप्टनशिप दी गई थी और ओडीआई फॉर्मेट में उन्हें वाइस कैप्टनशिप दी गई थी। बीसीसीआई ने उन्हें कुछ सोचकर ही सिलेक्ट किया होगा वाइस कैप्टन के लिए, लेकिन जब से उन्हें बड़ी जिम्मेदारी मिल गई है वो टोटली फ्लॉप दिखाई दे रहे हैं। चाहे टी ट्वेंटी फॉर्मेट में जो तीन मुकाबले खेले या फिर ओडीआई फॉर्मेट में जो तीन मुकाबले खेले, इन छः मुकाबले में उनका बल्ला वैसे नहीं चला जिस तरह से उन्हें कहा जाता है कि ये प्रिंस है और अच्छी बल्लेबाजी करते हैं। बाबर आजम से भी उनका कंपैरिजन किया जाता है, लेकिन क्या वो बड़ी जिम्मेदारी को निभा नहीं पा रहे हैं? क्या उनके ऊपर इतना प्रेशर आ गया है वाइस कैप्टनशिप का कि उनके बल्ले से आप रन नहीं निकल रहे हैं? क्योंकि श्रीलंका में जिस तरह से वो बल्लेबाजी कर कर आए हैं, उनके पास टाइम तो काफ़ी था, क्योंकि रोहित शर्मा ऐसा हार्ड हिटर बल्लेबाज ओडीआई में उनके साथ था और टी ट्वेंटी में यशस्वी जायसवाल जैसा प्लेयर था, क्योंकि वो हार्ड हिटिंग करने के लिए मशहूर हैं। फिर भी उनके बल्ले से रन ना निकलना ये क्वेश्चन मार्क है सिलेक्टरों के लिए कि उनको एक लॉन्ग रेस का घोड़ा समझकर सिलेक्ट किया था और उन्हें वाइस कैप्टनशिप दी गई थी। और सुनने में ये भी आ रहा था कि उन्हें शायद टेस्ट की भी वाइस कैप्टनशिप मिल सकती है। अब इन सब सवालों के घेरे में क्या shubman gill का करियर ये बड़ी जिम्मेदारी निभाने में नाकामयाब होगा? क्या shubman gill इस तरह की जिम्मेदारी को अभी इस समय निभा नहीं सकते, क्योंकि टीम में बड़े-बड़े प्लेयर होते हुए उनके ऊपर इतना उनको इतना जिम्मेदारी दी गई थी, क्या उनके ऊपर ये साइकोलॉजिक प्रेशर डाला, डाला गया है? क्या shubman gill इस बड़ी जिम्मेदारी को नहीं निभा पा रहे हैं? क्योंकि ओडीआई फॉर्मेट में देखा जाए तो के एल राहुल की वाइस कैप्टनशिप बनती थी, लेकिन उन्हें वाइस कैप्टनशिप ना देकर shubman gill को वाइस कैप्टनशिप देकर बीसी सेलेक्टरों ने ये पहले ही डिसाइड किया है कि वो एक लंबी रेस का घोड़ा है, लेकिन उनकी परफॉर्मेंस वैसे नहीं आई। उसके बाद टी ट्वेंटी की बात करें तो टी ट्वेंटी में कैप्टन तो सूर्या को बनाया गया है, जहां कैप्टन हार्दिक पांड्या बनने थे। वाइस कैप्टनशिप की जिम्मेदारी भी उन्हें नहीं दी गई हार्दिक पांड्या को और वाइस कैप्टनशिप shubman gill को दे दिया गया है। अब इस फॉर्मेट में तो समझ में आता है कि टी ट्वेंटी में उन्हें वाइस कैप्टनशिप मिला, लेकिन ओडीआई और में भी वाइस कैप्टनशिप मिलना वो बड़ी जिम्मेदारी उनके ऊपर आ गई है। और बड़े-बड़े प्लेयर टीम में होते हैं और आपको इतनी बड़ी जिम्मेदारी देती हैं, आप उस तरह से परफॉर्म नहीं कर पाते, आपका, आपकी आप उस तरह से डिलीवर नहीं कर पाते, तो डेफिनेटली आपके ऊपर प्रेशर बनता है। जब प्रेशर बनेगा तो आप एक दो मैच फ्लॉप हो जाएंगे तो और आपके ऊपर क्रिटिसाइज़ होगा, क्योंकि आपको जो जिम्मेदारी दी गई थी आप उसे बखूबी निभा नहीं पा रहे। यही क्वेश्चन सोशल मीडिया पर उठ रहा है, क्या जो इस जिम्मेदारी से shubman gill पर ज़्यादा प्रेशर या ज़्यादा लोड आया है, इस वजह से उनका वैसा परफॉर्म नहीं हो पा रहा है। फ्रेंड्स, बस ये वीडियो बनाने का इतना ही एक ज़रिया है कि आप तक ये इंफॉर्मेशन पहुंचाया जाए कि शुभमन गिल को जो ज़िम्मेदारी बीसीसीआई ने दी है, अभी वो इस ज़िम्मेदारी के उठाने के शायद काबिल नहीं बन चुके हैं। भले ही उनका परफॉर्मेंस बीतते कुछ सालों में बेहतर रहा हो, लेकिन जो आज हाल फ़िलहाल में कंडीशन है उसके हिसाब से देखा जाए तो अभी वो इस फॉर्मेलिटी को नहीं निभा पा रहे हैं और ना ही उनके बल्ले से वो रन निकल रहे हैं। तो ये अगर इसी तरह से चलता रहा तो भारतीय टीम को लेने के देने पड़ सकते हैं, क्योंकि आप टीम को इस्टेब्लिश करना चाहते हैं, नए प्लेयरों को टीम में मौका दे रहे हैं। अगर उनको साथ साथ अगर वो अपना परफॉर्म नहीं कर पा रहे, नहीं डिलीवर हो रहा है उनसे, तो डेफिनेटली ये भारतीय टीम को बहुत बड़ा नुकसान आगे चलकर हो सकता है। लेकिन शुभमन गिल की अभी काफ़ी कुछ सीखने की उम्र है, वो आगे बहुत कुछ सीख सकते हैं, लेकिन उन्हें इतनी जल्दी ये ज़िम्मेदारी नहीं देनी चाहिए थी। उनके ऊपर जो ज़िम्मेदारी का बोझ है इसके चलते वो अभी वैसा परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं। हो सकता है आगे चलकर उन्हें कुछ और मौका, उस कुछ और टाइम देकर उन्हें इस ज़िम्मेदारी को निभाने का मौका मिले, लेकिन जो हाल फ़िलहाल की सिचुएशन है इसके हिसाब से देखा जाए तो शायद ही वो इस ज़िम्मेदारी को निभा पाएँ और उनका जो फ्लॉप शो रहा है डेफिनेटली ये उनके करियर पर भी इफ़ेक्ट डाल सकता है। अब देखना ही होगा कि शुभमन गिल क्या इससे उभर पाते हैं या फिर इसमें ढह जाते हैं। अगर इससे उभर जाएंगे तो एक बड़े प्लेयर बन के निकलेंगे, अगर ढह गए तो फिर शायद ही दोबारा टीम में शायद वाइस कैप्टनशिप ना रहे, टीम में मौका भी ना मिले, क्योंकि बहुत से प्लेयर्स अपनी अपनी जगह के लिए जूझ रहे हैं, कई टीम में आ रहे हैं, कई टीम से बाहर जा रहे हैं, लेकिन परमानेंट कोई इस टीम में नहीं है। अब यहाँ पर वाइस कैप्टनशिप उन्हें देकर ये कहा था कि वो लंबे रेस का घोड़ा है, लेकिन वो इस तरह से डिलीवर और परफॉर्म नहीं कर पाए। फ्रेंड्स, आपको क्या लगता है, आपकी क्या राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल पर बने रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना और अपनों का ख्याल रखिए। Good bye friends.